ऐसा पहली बार देखा गया है कि पुतिन जंग में आपा खो बैठे हैं। भयंकर गुस्से में पुतिन ने यूकरेन पर आरोप लगाया है कि यूकरेन ने रूस के खिलाफ परमानू जंग ठेड़ दी है। पुतिन का साफ आरोप है कि यूक्रेन के कुसर्क में यूक्रेनी सेना ने उसके परमानु सेयंत्र में धमाका करने की कोशिश की है। पुतिन नी यहां तक साफ कर दिया है कि रूस अब चुन चुन कर उन देशों को निशाना बनाएगा जो रूस को मिटाने का ख्वाब देख रहे हैं। पुतिन ने रूस के 6 लाग से जबाड़ को मार डाला है। उस वक्ट भी पुटिन को गुस्ता नहीं आया। जब यूक्रेनी ने दावा कि उसने रूस के कुर्सक इलजागे में लगभग तेरा सो वर्ग किलोमेटर इलाके पर कबजा कर लिया ilye, तब भी पुतिन पुरिंस्की ने एलान किया कि उनकी सेना रूस पर अवेरिकी वमों से हमला कर रही है और जल्द ही मॉस्को को टार्गेट करेगी तब भी पुतिन ने रत्तिवर परवार ही की लेकिन 22 अगस्त की आधिरात को रूस के कुर्सक में युक्रेनी सेना ने कुछ ऐसा किया है कि राश्ट्रपती पुतिन ने आधिरात में ही दुनिया के सभी सुपर पावर देशों को धमकिती है कि अगर रूस को परमानु जंग से खत्म करने की कोशिश करोगे तो ऐसे हर देश को रूस धर्ति से मिटा देगा जलेंस्की का परमानु मिशन भैंकर गुस्से में पुतिन लगता है 900 से ज़्यादा दिन की जंग के बाद रूस यूकरेन जंग अब परमानु युद्ध के बेहत करीब पहुँच चुकी है हम आपको पूरी ख़वर फुल डीटेल के साथ बताएंगे कि क्यों रूस अब एटमी युद्ध करने के लिए मजबूर होने जा रहा है लेकिन उससे पहले एनिमेशन के जरीए ये देख लीजिए कि 20 और 22 अगस की रात यूकरेन की स्पेशल पोर्स ने कुर्सक में मौझूद रूस के परमानु उर्जा सेयंत्र को धमाके से उड़ाने के लिए क्या किया है राश्टरपती पुतिन ने यूकरेन पर बहुत बड़ी परमानु साजिश का आरोप लगाया है खबर के मताबिक रूस के कुर्सक में परमानु उर्जा स्टेशन को यूकरेन ने उड़ाने की कोशिश की है ताकि रूस का कुर्सक इलाका परमानु धमाके में तबाह हो जाए जो अपुष्ट खबरे आ रही है उसके मताबिक यूकरेन की स्पेशल फोर्स ने कंधे पर रखकर दागी जाने वाली मिसाईल और ड्रोन से हमला करने की कोशिश की है रूस का दावा है कि कुर्सक परमानु उर्जा संयंतर को धमाके से उड़ाने की कोशिश की गई है दावा यहां तक किया गया है कि कुर्सक परमानु उर्जा संयंतर को आधी रात कार्गेट किया गया था लेकिन रूस के खुपिया एजेंट और सैनिकों ने इस हमले को पूरी तरह से नाकाम कर दिया है दावा तो यहां तक किया गया है कि अगर यूक्रेन के मिसाइल और ड्रोन कुर्सक परमाणू उर्जा संयंत्र में दमाका कर देते तो रूस का कुर्सक इलाका पूरी तरह से भस्म हो जाता यूक्रेन की इस परमाणू साजिश के बाद पुतिन भेंकर गुस्से में आ गए है पुतल से सब्सक्राइब नासीट नासीट उदारे पो आटमने इस्टांसे मेजनरोने अगेंस्ट पो आटमने एनरगिये प्रेंफर्मिरोवना अनी अबीशाइब पुतिन ने अंतराष्टिय परमाणू उर्जा एजेंसी को लिखित में और सबुतों के साथ जानकारी दी है कि यूकरेनी सेना ने कुर्सक परमाणू उर्जा संयंतर को निशाना बनाने की कोशिश की है पुतिन ने टेलिविजन पर कहा कि दुश्मन ने रात में परमाणू उर्जा संयंतर पर हमला करने की कोशिश की अंतराष्टिय पर्माणू उर्जा अजेंसी को सूचित कर दिया गया है अभी तक कुर्स्क पर्माणू उर्जा सैयंतर से 35 किलोमेटर दूर जंग हो रही थी लेकिन अब कुर्स्क पर्माणू सैयंतर पर हमला करने की कोशिश की गई है पुदीन का दावा है कि कुर्स्क पर्माणू उर्जा संयंत्र के अंदर यूक्रेन के ड्रोन के कई टुकडे मिले हैं जिने रूसी सेना ने मार गिराया है अंतराश्ट्य परमानो उर्जा अजिंसी के महाने देशक राफेल मारियानो ग्रासी के मताबिक कीव की सेना द्वारा किये गए आकरमन के बाद कुर्स्क परमानो उर्जा संयंत्र रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध की अग्रिम बंक्ती में आ गया है युक्राइन के तोप खाने की रेंज में एटमी सेयंतर आ चुका है और अब युक्राइन उसे टार्गेट कर रहा है नाशी ब्रोनी ऑपराइए ना दोनेश नी हार्किव्षी ना पीव्ड्नी उक्राइन नाशी ज्वील नाशी जी दिस्टेमनी श्लाग जाहिस्त उक्राइन पर्मानु जंग की तैयारी धूल में मिल जाएगा नाटो रूस ने पुतीन की इस पर्मानु साजिश के बाद से अन्दादुन्द हवाई हमले करने शुरू कर दिये हैं खबरों के मताबिक रूस ने कुर्स्ट में घुसाई यूक्रेनी सेना पर ड्रोन, मिसाईल, फाइटर जेट और तोखाने से बड़े हमले शुरू किये रूसी रक्षा मंतराले की तरफ से जारी किये गए वीडियो को देखिए लेंसेट अटेक ड्रोन द्वारा एक यूक्रेनी टैंक को निशाना बनाया जा रहा है इस वीडियो में जोरदार धबाका होता है और यूक्रेनी टैंक तबाह हो जाता है वार एक्सपर्ट्स के मताबिक यूकरेणी सेना कुर्स्ट में फस शुकी है और रूसी सेना čारो तरफ से उसे घेर कर मार रही है। इसलिए यूकरेणी सेना ने कुर्स्ट एटमी सैंयंतर को टार्गेट बनाया ताकि रूस को डराया जा सके। लेकिन हकीकत में फुतीन ने यूक्रेयन के साथ-साथ 32 नेटो देशों को एटमी धंकी देर डाली है। दावा किया जा रहा है कि रूस नेटो के 32 देशों से एटमी जंग कर सकता है। हम आपको एनिमेशन के जरीय दिखाते हैं पुतीन की एटमी जंग का सबसे पहले शिकार कौन-कौन हो सकता है। प्राम्रिकर फूस नेटो का सबसे एटमानु से वार अगर बारiiii जया जा शिकार गए। अगर अगर ऐसा हुआ तो पूरा वार गेम दुनिया का विनाश कर देगा। व कर दोendoद आखी पकात क करे ल aha अवरी को म Вас करेंुद को जो दो करे मा PO डिरियों आवरी आपले आवले को ला आमा चला Loud का श दो उ यरे आप आपयोजेन हं़ा पसक्राइों व सर दो आवरां ऊजिस्पेशा है वने जाली को आपना पुतीन की परमानु जंग की तयारी का आप इसी से अंदाजा लगा सकते हैं कि रूस ने पहले चरण में परमानु जंग में सक्षम, किंजल और इसकंदर मिसाईलों से अभ्यास शुरू कर दिया है। रूसी सेना दक्षणी सैन्ने जिले में परमानु जंग की तयारी कर चुकी है यही वजा है कि अब उस दावे की दहशत पूरी दुनिया पर छाने लगी है जिसमें दावा किया गया है कि तीसरे विश्विद्ध की बाहत्तर मिनर की परमानु जंग बहुत भारी पढ़ने जा है कि रूस की परमानु हमला करने की तयारी पूरी हो चुकी है रूस के राष्ट्रपती बलादी मिर पुतिन कभी भी हाइपरसोनिक मिसाइलों से परमानु हमले का आदेश जारी कर सकते हैं आशंका जताई गई है कि अगर परमानु युद छिड़ा तो 72 मिनट के अंदर ध रूस के वजूद से जुड़ चुकी है जिसके चलते अब रूस परमानु जंग करने को मजबूर हो चाएगा इधर जो हालात रूस से सटे पोलेंड के अंदर चल रहे हैं वो चीक चीक कर गवाही दे रहे हैं कि अब अमेरिका ब्रिटेन जैसे 32 नेटो देश यूकरेन को बचाने के लिए रूस पर सीधा परमानु हमला कर सकते हैं यूकरेन के प्रधार मंतरी डेनिस शामिहाल ने तो यहां तक कह दिया है कि अगर यूकरेन रूस से जंग हारता है तो दुनिया तीसरे विश्युद में भस्म हो जाएगी पुतीन की आखरी जंग 72 मिनट 300 करोड मौत बाततर मिनट में धरती द्वन्स कैसे हो सकती है यह समझिए रूस की मिसाइल फायर होते ही 25 मिनट में न्यू यूक पहुँच जाएगी न्यूक मैप के अनुवान के मताबिक इससे पहले हमले में ही 16 लाख लोगों की मौत हो जाएगी और 30 लाख लोग खायल हो जाएगे इसके बाद 25 से 50 मिनट में धरती पर परमाणू यूद शुरू हो जाएगा यूरोप पर रूस के हमले शुरू हो जाएगे यूस और फ्रांस मिलकर रूस पर परमाणू हमले शुरू कर देंगे यूएस और ब्रिटन मिलकर चीन पर परमाणू हमले कर देंगे और चीन भी पलट बार करेगा रूसी गडबंदन का देश नौथ कोरिया भी यूएस यूरोप पर हमले शुरू कर देगा पचास से लेकर 72 मिनट तक महा विनाश होगा यानि इन 22 मिनटों में धर्ती पर 5000 परमानू धमाकों का अनुमान जताया जा रहा है नूकलियर वार, असिनेरियो, बुक के मताबिक इन धमाकों में 300 करोड से जादा लोगों की मौत हो जाएगी नूकलियर वार, असिनेरियो किताब में अनुमान लगाया गया है कि 100 साल तक विनाश का चक्र चलता रहेगा हैरानी की बात तो ये है कि पिये मोदी जलेंस्की से मिलकर युद्ध को रुकवाने की कोशिश में लगे हैं लेकिन यूकरेन की एटमी साजिश ने पुतीन को भेंकर गुस्ता दिला दिया है अब देखना होगा कि आने वाले दिनों में रुस यूकरेन से कुस्क परमाणू उर्जा संयंत्र का बदला कैसे लेता है